India tour of South Africa 10 दिसंबर शुरू हो रहा है और इसी बीच AB De Villiers से एक इंटरव्यू में पूछा गया कि इंडियन टीम क्यों नहीं अब तक कोई भी टेस्ट सीरीज यहां पर जीत पाई है, और उसके अलावा कुछ और सवाल भी पूछे गए AB de Villiers ने और सभी चीजों का जवाब दिया। सबसे पहले AB de Villiers से पूछा गया कि जो दो मैच की टेस्ट सीरीज रखी गई है क्या ये सही है, क्या ज्यादा मैचेस नहीं होने चाहिए थे? तो AB de Villiers बोलते हैं कि जरूर ज्यादा होने चाहिए थे यहाँ पर, क्योंकि जनरली देखा गया ऑस्ट्रेलिया या इंग्लैंड के साथ इंडियन टीम चार से पांच मैच की टेस्ट सीरीज रखती है, वेयर एज अगर बात करें न्यूजीलैंड की या फिर साउथ अफ्रीका की तो दो से तीन मैचेस की सीरीज रहती है। तो we would really love to see more matches, और क्योंकि नेल्सन मंडेला और महात्मा गांधी के नाम पे ये सीरीज भी रखी जाती है, फ्रेंडशिप सीरीज नाम दिया जाता है, तो क्यों ना इसके ऊपर और ज़्यादा थोड़ा फोकस किया जाए और ज़्यादा टेस्ट मैचेस भी देखने को मिले हमें। फिर उनसे पूछा गया कि क्यों इंडियन टीम या फिर इंडियन बैटर्स यहाँ पे इतना ज़्यादा प्रेशर फील करते हैं, ज़्यादा परफॉर्म नहीं कर पाता है, एवरेज क्यों गिर जाती है। तो AB de Villiers ने कहा कि it's not just about Indian batters, मेरे को लगता है कि सभी बैटर्स की यहाँ पर वर्ल्ड क्लास जितने भी बैटर्स हैं सभी की एवरेज जो है वो यहाँ कम हो जाती है बिकॉज ऑफ द कंडीशंस. यहाँ पे बॉल तेज तो रहती रहती है, बाउंस और स्विंग दोनों भी मिलता है। तो अगर आप बात करो इंग्लैंड की तो वहाँ पे तेजी और स्विंग ज्यादा रहती है, और बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो वहाँ पे बाउंस और तेजी ज्यादा रहती है। वेयर साउथ अफ्रीका की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे तेजी, बाउंस और साथ साथ स्विंग भी मिलती है, जो ये सब कंडीशंस मिलाकर एक तरह से बैट्समैन के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल बना देती है। फिर AB de Villiers ने एग्जांपल दिया कि स्टीव स्मिथ ओवरऑल हर जगह रन्स बना के आते हैं वर्ल्ड वाइड क्रिकेट में, लेकिन साउथ अफ्रीका में आके उनकी एवरेज भी नीचे गिर जाती है। फिर उन्होंने खुद का एग्जाम्पल भी दिया कि मेरी एवरेज ओवरसीज में 55 के आसपास की है, वेयर जो होम ग्राउंड पे आते हैं, होम सीरीज खेलते हैं, तब वहां पे उनकी जो टेस्ट सीरीज में एवरेजेस रहती है वो कम रहती है, 47 के अराउंड AB de Villiers की वो एवरेज रहती है। तो उसके बाद पूछा गया कि क्या हो सकता है, किस तरह से इंडियन टीम इस बार ये सीरीज जीतने के करीब जा सकती है और सीरीज जीत सकती है। तो AB de Villiers ने बताया कि probably Indian batter should focus on making more runs. उसके बाद ही इंडियन बॉलर्स के पास वो कुशन होगा कि आपके पास ज्यादा रन्स होंगे तो आप 20 के 20 विकेट्स निकालने की कोशिश करेंगे। और इंडियन बॉलिंग बहुत जबरदस्त है इस वक्त पे, इवन जब लास्ट टाइम भी आई थी तो भी बहुत ही अच्छी गेंदबाजी थी और हर बार बॉलिंग की वजह से थोड़ा करीब आती है इंडियन टीम सीरीज जीतने के लिए, लेकिन उससे पहले ही बल्लेबाजी उतना ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं करती है जिसकी वजह से सीरीज नहीं जीत पाती है इंडियन टीम। तो इस बार अगर बल्लेबाज ज़्यादा रन बनाते हैं और बेहतर प्रदर्शन करते हैं तो इंडियन बॉलर्स जो हैं वो भी अच्छा प्रदर्शन करेंगे और उनकी भी जो बॉलिंग अटैक है ओवरऑल इंडियन टीम की वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है। तो होपफुली इंडिया यहाँ से इस तरह से जीत जरूर सकती है। तो आपका क्या कहना है कि इस बार क्या हिस्ट्री रिपीट होगी या फिर हिस्ट्री चेंज होगी? कमेंट्स में अपनी राय जरूर देना।